आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ ट्रेडिशनल तरीके से plum Cake कैसे बनाया जाता है उसका डिटेल वीडियो। अक्सर जब हर कोई plum Cake का नाम सुनते हैं तो उन्हें ऐसा लगता है इसे बनाना बहुत ही मुश्किल है और इसे बनाने में बहुत ज़्यादा तामझाम लगेगा, पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इसे बनाने में हमें बहुत ही कम समय लगेगा और बहुत ही आसान तरीके से हम इसे बनाकर तैयार करेंगे। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। हेलो एवरीवन, मैं हूं पूनम और आप सभी का स्वागत है आपके अपनी चैनल the perfect table में। तो सबसे पहले plum Cake बनाने के लिए हमें चाहिए ऑरेंज जूस। यहाँ पर ट्रेडिशनल तरीके से अगर आप केक को बनाते हो तो रम का इस्तेमाल किया जाता है, पर हम यहाँ पर आज ऑरेंज जूस से इस केक को बनाएंगे। यहाँ पर मैंने ले लिए तीन कलर के टूटी फ्रूटी। आप आपके मनपसंद टूटी फ्रूटी का इस्तेमाल कर सकते हो। साथ ही में हम इसमें डालेंगे चेरी, जिसे मैंने छोटे पीसेस में कट कर लिया है। यहाँ पर हमने ले लिए टू टेबलस्पून कैशू छोटे पीसेस में कट कर कर, साथ ही में वॉलनट्स भी ले लिए टू टेबलस्पून। अब इसमें जाएंगे खरबूजे के बीज टू टेबलस्पून। साथ ही में आप क्रेनबेरी, ब्लैकबेरी, ब्लूबेरी कुछ भी डाल सकते हो। यहाँ पर मैंने क्रेनबेरी का इस्तेमाल किया है। इसमें हमने डाल दिए है येलो वाली किशमिश, साथ ही में जाएगी ब्लैक वाली किशमिश। अब इसमें हम डालेंगे ये है ड्राई कीवी, जिसे मैंने छोटे पीसेस में कट कर कर ले लिया है। साथ ही में इसके अंदर जाएंगे बादाम बारीक कटी हुई टू टेबल स्पून। तो चलिए अब हम एक बड़े से मिक्सिंग बोल के अंदर सारे ड्राई फ्रूट्स को मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर आप जो भी आपके पास ड्राई फ्रूट्स अवेलेबल है उसे ले सकते हो, या फिर जो हमने ड्राई फ्रूट्स लिए उसमें आप कोई कम या ज़्यादा भी कर सकते हो। सारे ड्राई फ्रूट्स को डालकर हम इसे ऑरेंज जूस के अंदर सोक करेंगे। अगर आप इसे रम के साथ बनाते हो तो आप इसे एक महीने तक भी सोक कर कर रख सकते हो। हम यहाँ पर इसे ऑरेंज जूस से बना रहे हैं तो हम इसे सोक करेंगे छः से आठ घंटे तक। तो यहाँ पर हमने इसके अंदर ऑरेंज जूस डाल दिया। अब हम लीड लगाकर इसे छः से आठ घंटे के लिए छोड़ देंगे। तो यहाँ देखिए बिल्कुल आठ घंटे के अंदर सारे ड्राई फ्रूट्स अच्छे से सोक हो चुके हैं। तो यहाँ देखिए थोड़ा सा ऑरेंज जूस अभी भी बचा है, इसे हम बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करेंगे, इसे भी हम केक के अंदर डालेंगे। इसे हम साइड में रखकर गैस के ऊपर पैन रख लेते हैं और उसके अंदर हम डालेंगे टू थर्ड कप शुगर, यानी कि आधा कप और पाव कप आपको शुगर का इस्तेमाल करना है। फ्लेम को हम लो टू मीडियम रखकर इसके ऊपर शुगर को अच्छे से स्प्रेड कर देंगे और जैसे ही शुगर मेल्ट होने लगेगी हम इसे स्टर करेंगे। यहाँ पर हम बना रहे हैं शुगर सिरप। हमें यहाँ पर कैरेमल शुगर सिरप बनाना है, तो इसके लिए हम यहाँ पर शुगर को अच्छे से मेल्ट कर लेंगे। जैसे ही शुगर मेल्ट हो जाती है हम इसके अंदर पानी डालेंगे। तो यहाँ देखिए बहुत ही परफेक्टली शुगर मेल्ट हो चुकी है। अब हम इसके अंदर डाल देंगे पानी। तो यहाँ पर जितना हमने शुगर ली थी उतनी ही हमें पानी का इस्तेमाल करना है।
तो टू थर्ड कप पानी का इस्तेमाल हम कर रहे हैं इसके अंदर। तो यहाँ पर हम जब पैन के अंदर पानी डालेंगे तो संभल कर इस्तेमाल करना है, क्योंकि गर्म चाशनी के अंदर पानी डालने से ही उछलता है। तो यहाँ पर एक हाथ से हम पानी डालेंगे और दूसरे हाथ से स्पैचुला को स्टर करेंगे ताकि बहुत ही परफेक्टली हमें शुगर सिरप मिले। तो लो टू मीडियम फ्लेम के ऊपर हम जब तक शुगर अच्छे से डिजोल्व नहीं हो जाती है कंटिन्यू स्टर करते हुए इसे मिक्स करेंगे। तो यहाँ पर हमारी शुगर बहुत ही अच्छे से मिक्स हो चुकी है। तो अब हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे और ये लीजिए शुगर सिरप बनकर तैयार है। तो इसे हम साइड में रख देंगे ठंडा होने के लिए। तो चलिए जब तक ये शुगर सिरप अच्छे से ठंडा हो जाता है तब तक हम ले लेते हैं एक बड़ा सा मिक्सिंग बोल और इसके अंदर हम सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स ले लेंगे। तो सबसे पहले हम ले लेते हैं एक कप मैदा जो कि 240 ml का कप है। अब इसके अंदर जाएगा बेकिंग पाउडर वन टीस्पून, साथ ही में जाएगा हाफ टी स्पून बेकिंग सोडा। अब इसमें हम डालेंगे वन पिंच नमक। अब इसके अंदर जाएंगे कुछ खड़े मसाले। यहाँ पर मैंने लिया है जायफल, दालचीनी, लौंग, इलायची और हम डालेंगे इसमें सौंठ का पाउडर। तो इन सभी को मैंने मिक्सर में पीस कर हाफ टी स्पून ले लिया है। अब इसके अंदर जाएगा मिल्क पाउडर। तो यहाँ पर मैं थ्री टेबलस्पून मिल्क पाउडर का इस्तेमाल कर रही हूँ। अब हम इन सभी को अच्छे से छान लेंगे और जो भी मोटे पार्टिकल्स इस चलनी के ऊपर आएंगे उसे हम निकाल कर अलग कर देंगे। तो ये लीजिए, यहाँ पर हमने इसे अलग कर लिया और ये ड्राई इंग्रेडिएंट्स बनकर तैयार है। इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसके अंदर डालेंगे वन फोर्थ कप ऑयल। आप यहाँ पर कोई भी बगैर स्मेल का ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हो। अब इसके अंदर डालेंगे जो हमने कैरेमल शुगर बना के रखी थी, इसे हमने पूरा ठंडा कर कर रूम टेम्परेचर पर कर कर लेकर इसके अंदर डाल दिया है। गरम कैरेमल शुगर को आपको बिल्कुल भी ऐड नहीं करना है। अब हम अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर मैं इसे विस्कर से मिक्स कर रही हूँ। अब हम इसके अंदर डालेंगे जो ड्राई फ्रूट हमने सोक कर कर रखे थे, साथ ही में इसके अंदर जो भी बचा हुआ ऑरेंज जूस है उसे भी हम ऐड कर देंगे। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर हम मैं इसे विस्कर से मिक्स कर रही हूँ, पर ये बराबर मिक्स नहीं हो रहा है। तो अब हम इसे साइड में रख देंगे और ले लेंगे स्पैचुला और कट एंड फोल्ड के मेथड से हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। याद रखिए, जब भी आप केक बनाते हो और बेकिंग सोडा बेकिंग पाउडर डालने के बाद आपको इसे जोर लगाकर मिक्स बिल्कुल भी नहीं करना है। हल्के हाथों से हम इसे मिक्स कर लेंगे। इसे हम साइड में रख देंगे और यहाँ ले लेते हैं केक टिन। तो जब भी आप बेकिंग के लिए केक टिन का इस्तेमाल करो तो पहले से ही इसे बटर पेपर से ग्रीस कर कर रख लीजिए। जो भी शेप का आपको केक टिन पसंद है वो ले सकते हो। मैं यहाँ पर लूफ वाला केक टिन ले रही हूँ। इसके अंदर हम इसे बेक करेंगे। तो यहाँ पर हम सारे बैटर को इसके अंदर पोर कर देंगे। बैटर जब भी आप केक टिन के अंदर पोर करो तो उसे एक से दो बार ज़रूर टैप कीजिए। ऐसा करने से एयर पॉकेट निकल जाते हैं। अब हम इसके ऊपर गार्निशिंग करेंगे थोड़े से ड्राई फ्रूट के साथ। ऊपर से हम टॉपिंग के लिए कैशू का इस्तेमाल करेंगे, टूटी फ्रूटी का इस्तेमाल करेंगे, ड्राई कीवी भी थोड़ी डाल देंगे, साथ ही में डालेंगे ब्लैक वाले किशमिश। तो यहाँ पर सारे ड्राई फ्रूट्स ऐड हो चुके हैं। तो अब हम इसे बेक कर लेते हैं। तो मैं इसे माइक्रोवेव में बेक कर रही हूँ। आप अगर इसे कढ़ाई में बेक करते हो तो आपको 40 से 45 मिनट लगेंगे लो टू मीडियम फ्लेम के ऊपर। तो यहाँ पर हम इसे ओटीजी ओवन के अंदर रख देंगे और इसे हमें बेक करना है 180 डिग्री सेल्सियस पर 30 मिनट के लिए। तो यहाँ देखिए 30 मिनट्स हो चुके हैं, इसे हम चेक कर लेते हैं। बिल्कुल स्टिक क्लीन निकल रही है, मतलब केक बेक हो चुका है। तो अब हम इसे निकाल लेंगे और इसे कपड़े से ढककर रख देंगे ठंडा होने के लिए। यहाँ देखिए बिल्कुल आधे घंटे में ही केक बहुत ही परफेक्टली ठंडा हो चुका है। तो अब हम इसके साइड्स को अच्छे से नाइफ से छुड़ा लेंगे और इसे टर्न कर लेंगे एक प्लेट के ऊपर। तो यहाँ पर मैं एक प्लेट लेकर इसे उल्टा कर रही हूँ और हल्के हाथों से हम इसे टैप कर कर इसे डिमोल्ड कर लेंगे। गरम गरम केक को डिमोल्ड करने से वो टूट सकता है, इसलिए आप इसे पूरा ठंडा कर कर ही तो डिमोल्ड कीजिए। अब हम इसके नीचे से बटर पेपर निकाल देंगे और ये लीजिए हमारा बहुत ही सॉफ्ट और डिलीशियस plum Cake बनकर तैयार हो चुका है। इसे हम स्लाइसेस में कट कर लेते हैं और आपको मैं बताती हूँ अंदर से भी ड्राई फ्रूट्स किस तरह से स्प्रेड हुए हैं। तो यहाँ देखिए, देखने से ही आपको पता चलता होगा कि कितने इवनली सारे ड्राई फ्रूट्स अंदर स्प्रेड हुए। तो यहाँ पर हमारा बहुत ही परफेक्ट plum Cake बनकर तैयार हो चुका है। तो कैसे लगी आज के हमारे plum Cake की रेसिपी, हमें कमेंट्स कर ज़रूर बताना और इस क्रिसमस पर आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना और हमारे साथ अपने एक्सपीरियंस शेयर करना। तो चलिए मिलते हैं इसी तरह एक नई रेसिपी के साथ। Thank you so much.